Hi eleventhees, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं Tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम Case Studies को स्टार्ट करेंगे, यानी कि सेकंड चैप्टर की हम Case Studies पढ़ने वाले हैं। सो Case Studies पर काफ़ी सारी वीडियोस आएंगी और उनसे आप Case Studies को आसानी से समझ सकते हो। और फिर भी अगर आपके मन में कोई डाउट रह जाता है तो youtube पर कमेंट तो है ही, आप कमेंट करके पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर डायरेक्टली मुझे मैसेज कर सकते हो। मेरी आईडी है मेरा नाम Tabita Massey, राइट। सो अब स्टार्ट करते हैं हम Case Studies गाइस। जैसे इसमें, अ, ये एक छोटी केस स्टडी है, चार पांच लाइन की ही है, इसे हम स्टार्टिंग से स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन आपको पता है जब हमारी केस स्टडी बारह पंद्रह लाइन की बड़ी केस स्टडी होती है तो हमें सबसे बिलो लाइन से स्टार्ट करना होता है, वो भी मैं अभी आपको सिखाऊंगी। तो इसे हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करते हैं क्योंकि बहुत छोटी सी है। The business assets of an organisation amount to fifty thousand but the debts that remain unpaid are eighty thousand. यानी कि बिजनेस के गाइस एसेट्स है पचास हज़ार के और उसके डेट यानी कि उसकी लाइबिलिटी है एटी थाउजेंड की। What course of action can the creditor take? Creditor कौन सा एक्शन ले सकता है अगर पहला केस इन्होंने दिया है the organisation is a sole proprietorship firm. So देखो अगर बिजनेस के पास एसेट्स हैं गाइस फिफ्टी थाउजेंड के और लाइबिलिटी है एटी की, तो फिफ्टी थाउजेंड तो हम एसेट से अपनी लाइबिलिटी को चुका सकते हैं। रिमेनिंग अमाउंट कितना बचेगा थर्टी, तो क्रेडिटर का क्लेम कितना बचेगा थर्टी थाउजेंड जो उसे चाहिए होगा। अब अगर फर्म सोल प्रोप्राइटर है यानी कि अकेला बंदा इस फर्म को चला रहा है तो हमें पता है सोल प्रोप्राइटर की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। अगर बिजनेस के एसेट्स उन लाइबिलिटी को पूरा नहीं कर पाते तो सोल प्रोप्राइटर की पर्सनल प्रॉपर्टी या प्राइवेट प्रॉपर्टी से भी उन खर्चों को पूरा किया जाता है। तो यहाँ पे थर्टी थाउजेंड हम सोल प्रोप्राइटर के पर्सनल प्रॉपर्टी से यूज़ करेंगे, प्राइवेट प्रॉपर्टी जिसे हम कहते हैं उससे यूज़ करेंगे, और थर्टी थाउजेंड जो है क्रेडिटर क्लेम कर सकता है सोल प्रोप्राइटर से। उसके बाद सेकेंड केस में वो कहते हैं the organisation is a partnership firm. Organisation क्या है, एक पार्टनरशिप फर्म है। एंथनी एंड अकबर पार्टनर हैं who share profit and loss equally, ठीक है। Which of the two partner can the creditor approach for repayment of debt, explain giving reason. अब देखो पार्टनरशिप फर्म में भी लाइबिलिटी पार्टनर्स की क्या होती है, अनलिमिटेड होती है, लेकिन अकॉर्डिंग टू उनके पी एस आर यहाँ पर जो पार्टनर है एंथनी एंड अकबर वो इक्वल पार्टनर है, ठीक है। तो यानी कि जो भी लॉस होगा वो भी उन्हें इक्वली बियर करना पड़ेगा। तो सेम केस में गाइस थर्टी थाउजेंड का क्लेम क्रेडिटर करेगा, थर्टी थाउजेंड में से एंथनी फिफ्टीन थाउजेंड देगा और अकबर भी फिफ्टीन थाउजेंड पे करेगा, ठीक है, क्योंकि लाइबिलिटी इज अनलिमिटेड है।
फर्म के पास सिर्फ पैसा जो है वो फिफ्टी थाउजेंड एसेट्स के रूप में है, तो थर्टी थाउजेंड तो इन्हें अपने घर से लाना पड़ेगा। अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब ही ये होता है कि उनकी, उनको अपने घर से भी पैसा लाना पड़ सकता है अगर बिजनेस में लॉस होते हैं। तो अनलिमिटेड लाइबिलिटी का ये मतलब होता है, यानी कि उनको अप-, अपनी अगर पर्सनल प्रॉपर्टी बेचकर भी पैसा लाना हो तो वो लेके आएंगे। तो इस केस में एंथनी एंड अकबर लेके आएंगे, बट किस में गाइस, अपने पीएसआर में, यानी कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशो जो कि इक्वल है, तो thirty thousand will be bear by both equally, तो यानी कि फिफ्टीन एक देगा, फिफ्टीन एक देगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट केस स्टडी। अब नेक्स्ट केस स्टडी में गाइस देखो, ये बड़ी केस स्टडी है, इसमें हमें अपने लास्ट की लाइन से पता करना पड़ेगा कि ये आखिर हमसे चाहते क्या है। To what form of business organisation is concern the above para, यानी कि जो पैराग्राफ दिया गया है वो किस बिजनेस फॉर्म के बारे में बात कर रहे हैं, तो वो हमें बताना है। सेकंड में identify and explain the type of form of organisation, किस टाइप की ऑर्गेनाइजेशन ये है। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं हम अपनी केस स्टडी, जिसमें ये बात कर रहे हैं द टू फ्रेंड्स, यानी कि दो फ्रेंड्स है guys, Sonia and Raman started a business. ठीक है, by the name of Sonia fancy dress shoppe. Both of them invested equal capital in the business, दोनों ने इक्वल पैसा लगाया बिजनेस में। At the start of the business Sonia had a placed one condition before Raman that if unfortunately they suffered a heavy loss in their business, she would not be able to give anything except the capital invested in the business. भाई जो सोनिया है उसने पहले ही कह दिया कि भाई मैंने जितना पैसा लगाया है, मैं अगर बिजनेस में अनफॉर्चुनेटली कोई लॉस होता है तो मैं और पैसा अपने घर से नहीं लाऊंगी, मैंने जितना लगाया ये डूब जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं घर से नहीं लाऊंगी। Raman had accepted this condition, Raman इस कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेता है या कर लेती है, लड़की है यहाँ पे तो कर लेती है। एंड आगे क्या कहते हैं ये लोग, on the term and condition, किस टर्म एंड कंडीशन पर वो एक्सेप्ट करती है, that Sonia would not, Sonia would not enjoy the right to participate in the management, कि भाई सोनिया अगर तू ये कंडीशन रख रही है ना तो तू बिजनेस में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। ठीक है, participate in the business and, uh, their business was gradually growing well and they were fully satisfied with their business. और बिजनेस बढ़ता है गाइस और चलने लग जाता है। ठीक है, तो देखो एक ने पहली शर्त रखी, दूसरे ने एक्सेप्ट करी, लेकिन दूसरे ने भी रख दी। सोनिया ने बोला कि भाई मैं लॉसेस को अपने घर से सफ़र नहीं करूंगी, मैंने जितना पैसा लगाया उसमें से आप मेरे लॉस ले सकते हो, यानी कि नुकसान की भरपाई मेरी कैपिटल में से ले सकते हो, बट घर से मैं कोई पैसा नहीं लाऊंगी। ठीक है, रमन कहती है ठीक है, लेकिन तुम बिजनेस में फिर पार्टिसिपेट भी नहीं करोगी, और दोनों इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो अब इन्होंने हमसे क्या पूछा, to what form of business organisation is concern above para. तो ये तो गाइस पार्टनरशिप है, आंख बंद करके हम लोग बता सकते हैं पार्टनरशिप करी है इन दोनों ने, अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पर करी है। Identify and explain the type of the form of organisation. अब पार्टनरशिप में आपको पता है देर आर मेनी टाइप्स है ना, पार्टनरशिप एट विल हो सकती है, टाइम के हिसाब से होती है गाइस, हम लोगों की पर्टिकुलर पार्टनरशिप होती है कि किसी कंसर्न काम को लेकर होती है। यहाँ पर जो बात करी जा रही है ये लिमिटेड पार्टनरशिप की बात करी जा रही है। लिमिटेड पार्टनरशिप में क्या होता है गाइस, आपको पता है लिमिटेड पार्टनरशिप में एक पार्टनर की एटलीस्ट लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है और बाकी की लिमिटेड हो सकती है। और जिसकी भी लिमिटेड पार्टनर जो भी होता है, जिसकी लाइबिलिटी लिमिटेड होती है, वो मैनेजमेंट में एक्ट नहीं करता, तो वो मैनेजमेंट में कोई भी पार्टिसिपेट नहीं करता। तो यहाँ पर लिमिटेड पार्टनरशिप की बात करी जा रही है, ठीक है। क्लियर हुआ गाइस, ठीक है। अब इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट केस स्टडी है, इसमें ये पूछ रहे हैं हमसे explain what type of partner Dhruv, Sarthak and Dheeraj are in the friend Pustak Bhandar. तो गाइज आप लोगों ने टाइप्स ऑफ पार्टनर तो पढ़े ही हैं, हमारे कितने टाइप के पार्टनर्स होते हैं, राइट। तो टोटल हमारे फाइव टाइप के पार्टनर्स होते हैं, आप लोगों ने ये पढ़े हैं, अभी नहीं पढ़े तो आप इस केस स्टडी से समझ सकते हो। देखो ध्रुव, सार्थक एंड धीरज तीन पार्टनर्स है फर्म में। The name of the firm is the friend Pustak Bhandar. The latest book of almost all subject remain available at the Pustak Bhandar. सारी लेटेस्ट बुक वो अपने पास रखते हैं। आगे वो क्या कहते हैं, All the three partner decide that 10% of the total profit of the firm would be distributed among the poor children every year. यानी कि वो कहते हैं हम जितना भी टोटल प्रॉफिट कमाएंगे उसका 10% हम हर साल गरीब बच्चों को बांटेंगे, ठीक है। This has a very positive effect on the goodwill of the firm. Firm की इससे रेपुटेशन बनी। Dheeraj is a renowned businessman who allowed the use of his name. उसने अपना कहा कि मेरा नेम यूज कर लो बट मैं कोई पैसा नहीं लगाऊंगा, ठीक है। जबकि Sarthak had contributed the capital to the firm but does not participate. एक बंदा भैया पैसा लगा के शांत बैठ गया, ठीक है। Dhruv actively participate in the management and does business on a behalf of other partner. अब देखो सबसे पहले गाइस जो धीरज की बात करी जा रही है, जिसने कहा कि मेरा नाम यूज कर लो, ठीक है। तो जहां पर नाम यूज करते हैं हम किसी पार्टनर का और वो पैसा नहीं लगाता तो उसे नॉमिनल पार्टनर कहते हैं, है ना। नॉमिनल पार्टनर वही होता है जो अपना नाम यूज करने देता है but does not contribute any capital. जबकि सार्थक जो है वो कैपिटल तो लगा रहा है बट डज नॉट, तो ये तो स्लीपिंग पार्टनर है, पैसा लगा के गायब हो जाना स्लीपिंग पार्टनर कहलाता है, ठीक है। जबकि Dhruv actively participate in the management and does, तो ध्रुव जो है गाइस एक एक्टिव पार्टनर है जो बिजनेस में पैसा भी लगाता है और काम भी करता है और सबके बिहाफ पर भी वो यहाँ पे काम कर रहा है और अपने लिए भी काम कर रहा है। तो ध्रुव एक एक्टिव पार्टनर है। इसके अलावा गाइस आपके और भी सीक्रेट पार्टनर भी होता है जो पैसा भी लगाता है लेकिन अपना नाम कहीं पर भी आने नहीं देता कि भाई मेरे बारे में पता ही नहीं चलना चाहिए कि मैं पार्टनर हूँ, ठीक है। इसके अलावा एक पार्टनर बाय एस्टॉपेल होता है जो अपने एक्ट से ये दर्शाता है कि मैं पार्टनर हूँ बट वो एक्चुअली पार्टनर नहीं होता। तो पांच टाइप के टोटल पार्टनर्स होते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है गाइस, जनरली पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। इसके बाद गाइज हमारी जो नेक्स्ट केस स्टडी है वो है केस फोर्थ, ठीक है। इसमें इन्होंने हमसे क्या पूछा, बड़ी छोटी सी केस स्टडी है। Mister Mukul Gupta contracted with the firm, according to the contract he has advanced a loan of 20 lakh to the firm. भाई उसका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है गाइज एक फर्म के साथ मिस्टर मुकुल गुप्ता का, और उसने 20 लाख का लोन दिया है फर्म को। And in exchange he got the power to take a few decision regarding the firm business, और उसको सिर्फ कुछ डिसीजन में पार्टिसिपेट करने की पावर दी गई है। बिसाइड्स 9% वो इंटरेस्ट लेगा लोन के ऊपर और 12% प्रॉफिट पर वो पैसा अर्न करेगा, यानी कि 12% प्रॉफिट लेगा, ठीक है। ओके, तो यानी कि ये एक तरीके से बात हो गई गाइस, उस बंदे ने बिजनेस में पैसा लगाया but not as a partner, उसने एक तरीके से लोन दिया, लोन पर इंटरेस्ट भी ले रहा है और उसके साथ साथ प्रॉफिट में हिस्सा भी ले रहा है। बड़ा तेज है भाई ये तो बंदा, ठीक है। अब हमसे ये पूछते हैं, is Mister Mukul Gupta a partner of the firm? Give reason in support of your answer. So guys देखो, सबसे पहली बात, मिस्टर गुप-, मुकुल गुप्ता कोई पार्टनर नहीं है। So no, mister Gupta, Mukul, Mukul Gupta can not be regarded as a partner, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि उसने सबसे पहले तो कॉन्ट्रैक्ट किया है, जहाँ पर, अ, कॉन्ट्रैक्ट में उसने सिर्फ एक लोन दिया है और डिसीजन लेने की, उसे कुछ डिसीजन लेने की पावर दी गई है। लेकिन पार्टनर बनने के लिए गाइस क्या क्या कंडीशन होती है, आपको अनलिमिटेड लाइबिलिटी बियर करनी पड़ती है, पहली चीज़। सेकंड, आपको रिस्क बियर करना पड़ता है कि भैया लॉस होगा तो भी बियर, यहाँ तो ये कह रहा है मैं प्रॉफिट में हिस्सा लूंगा, लॉस में कौन लेगा भाई फिर, तो लॉस में ये हिस्सा ले नहीं रहा, ठीक है। और म्यूचुअल एजेंसी वाला काम कर नहीं रहा, यानी कि म्यूचुअल एजेंसी क्या होती है गाइस कि किसी एक पार्टनर के काम करने से पूरी पार्टनरशिप फर्म इफेक्ट होगी और सारे पार्टनर इफेक्ट होंगे, तो यहाँ पर वो भी चीज़ नहीं आ रही है, ठीक है। और कोई भी एक म्यूचुअल एजेंसी में ये भी होता है कि कोई भी एक पार्टनर सारे पार्टनर्स के बिहाफ पर काम कर सकता है और पार्टनर दोनों एजेंट और प्रिंसिपल बन के काम करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर ये तीनों कंडीशन पूरी नहीं हो रही, तो हम मुकुल गुप्ता को पार्टनर नहीं कह सकते, ठीक है। तो यानी कि मुकुल गुप्ता यहाँ पे पार्टनर नहीं है, उन्होंने सिर्फ एक लोन दिया है और किसी शर्त पे दिया है, बट, अ, हम उन्हें पार्टनर नहीं कहेंगे, ठीक है। आई होप गाइज आपको ये पार्ट समझ आया होगा, केस स्टडी समझ आई होगी। लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो या फिर यूट्यूब पर कमेंट के थ्रू। और येस गाइज, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी जल्दी जाओ और चैनल को सब्सक्राइब करो, और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना एंड शेयर करना with your friends. Thank you.